हेलो दोस्तों, welcome. आपका स्वागत है हमारे चैनल Success Junction में एक कदम सफलता की ओर। यहाँ पर हम लेकर के आए हैं polity के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। जैसा कि हम जानते हैं polity एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान निभाती है किसी भी पेपर में, किसी भी एग्जाम में। तो हमारी ये क्लास polity की चाणक्य एक्सप्रेस, प्रश्न वही जो परीक्षा में आए हैं और जिनके आने की सबसे ज़्यादा संभावनाएं हैं। तो आगामी परीक्षाएं आ रही हैं, जैसा कि आपको पता है UPSI, UPPCS pre exam, Madhya Pradesh jail प्रहरी, BIHARDAROGA, अन्य सभी परीक्षाओं के लिए ये polity के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। तो हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए चलते हैं क्वेश्चनों की यात्रा पर। पहला क्वेश्चन, भारत में किसी देश के खिलाफ युद्ध की घोषणा किसके द्वारा की जाती है? UPSI 2017 का ये क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, रक्षा मंत्री या विदेश मंत्री। आप बताइएगा। जी हाँ, इसका आंसर है राष्ट्रपति। तो आइए राष्ट्रपति कैसे इसकी व्याख्या करते हैं, आइए देखते हैं। राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सुप्रीम कमांडर होता है, इसलिए युद्ध की घोषणा भी राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। परंतु ध्यान रहे, यह घोषणा वह प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद की सलाह पर ही करता है, यानी राष्ट्रपति अपने मन से कोई घोषणा नहीं कर सकता है। जब उसको प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद यह सलाह दें कि अब युद्ध के बिना काम नहीं चलेगा और किसी देश के खिलाफ युद्ध की घोषणा करनी ही पड़ेगी, तब ही राष्ट्रपति यह घोषणा करता है। हाँ, ध्यान रहे, अगर ऑप्शन में यहाँ पर प्रधानमंत्री, जहाँ पर प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद की सलाह पर दिया होता तो आपको आंसर यहाँ राष्ट्रपति नहीं लगाना था, प्रधानमंत्री एवं मंत्रिपरिषद की सलाह ही लगाना था। आइए प्रश्न नंबर दो देखते हैं जो UPSI 2017 में आया हुआ है। राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों के बारे में निम्न में से कौन सा वक्तव्य सही है? तो पहला ऑप्शन है उन्हें राष्ट्रपति के चुनाव में मत देने का अधिकार नहीं होता है। दूसरा ऑप्शन है उन्हें उपराष्ट्रपति के चुनाव में मत देने का अधिकार होता है। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। पी और क्यू दोनों सही है। क्यों सही है, आइए देखते हैं। राज्यसभा के मनोनीत सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में मत नहीं दे सकते हैं क्योंकि वे राष्ट्रपति के द्वारा ही मनोनीत किए जाते हैं। अगर वे मत देंगे तो पक्षपात की आशंका बनी रहती है, लेकिन महाभियोग के समय वे अपने मत का प्रयोग कर सकते हैं। देखिए, जो राष्ट्र राज्यसभा में सदस्य होते हैं, मनोनीत सदस्य होते हैं, उन्हें राष्ट्रपति ही मनोनीत करता है। तो ऐसे में अगर वे ही मत देंगे तो एक आशंका बनी रहेगी वे पक्षपात कर सकते हैं, इसलिए वे अपने मत का प्रयोग राष्ट्रपति के चुनाव में तो नहीं करते हैं, लेकिन महाभियोग के समय वे अपने मत का प्रयोग कर सकते हैं। आइए देखते हैं प्रश्न नंबर तीन, बयालीसवें संविधान संशोधन के समय भारत का राष्ट्रपति कौन था? UP लोअर पीसीएस 2019 का क्वेश्चन है ये। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन पर नजर डालते हैं। नीलम संजीव रेड्डी, फखरुद्दीन अली अहमद, राधाकृष्णन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर है फखरुद्दीन अली अहमद। बयालीसवें संविधान संशोधन के समय राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद थे। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, इसे मिनी संविधान भी कहते हैं। अब देखिए हम कैसे याद रखेंगे कि बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। तो इसके लिए हमको ध्यान रखना है जो बयालीसवां है इसके डिजिट को ऐड कीजिए, फोर प्लस टू सिक्स होता है और उन्नीस सौ छिहत्तर का लास्ट डिजिट भी क्या है, सिक्स है। इस तरह हम याद रख सकते हैं कि बयालीसवां संविधान संशोधन जो है वो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। इनमें कई सारे शब्द जोड़े गए थे इस संशोधन के द्वारा, प्रस्तावना में भी कई शब्द जोड़े गए थे और संविधान में भी कई शब्द जोड़े गए थे, कई परिवर्तन किए गए थे, इसलिए इसे मिनी संविधान भी कहते हैं। चलिए प्रश्न नंबर चार की तरफ चलते हैं, जो कि पैंसठवीं बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम में आया था कि इनमें से कौन सा संघ सूची का विषय है। ऑप्शन ए है कैदियों को राज्य की एक जेल से दूसरे जेल में पहुंचाना, राज्य की सुरक्षा संबंधी निवारक नजरबंदी, विवाह एवं तलाक और डी है रेल सेवा। तो इसमें जो आंसर है वो है रेल सेवा। भारतीय संविधान की अनुसूची सात में तीन प्रकार की अनुसूचियों की बात की गई है, जिनमें संघ सूची में इकसठ विषय, राज्य सूची में सौ विषय और समवर्ती सूची में बावन विषय हैं। ठीक है, तो ये संघ सूची का विषय यानी रेल सेवा पर जो भी कानून बनाएगी वो संघ सरकार ही बनाती है। आइए प्रश्न नंबर पाँच पर नजर डालते हैं। प्रश्न नंबर पाँच पीएसआई दो हज़ार सत्रह के एग्जाम में आया हुआ है कि निम्न में से कौन सा एक राज्य सूची का विषय है। ऑप्शन है वन, जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन, कृषि आय पर कर और ऑप्शन डी है आर्थिक और सामाजिक न्याय। तो इसका आंसर है कृषि आय पर कर। आइए इसके बारे में संपूर्ण तरह से जानते हैं। केवल कृषि आय पर कर राज्य सरकार द्वारा ही लगाया जाता है, परंतु किसी राज्य की सरकार ने अभी तक ऐसा कोई कर नहीं लगाया है। तो ऐसा कोई कर किसी राज्य की सरकार ने क्यों नहीं लगाया है? देखिए, ये जो कृषि आय पर कर है ये एक चुनावी मुद्दा बन जाता है, यानी किसानों को अपनी तरफ करने के लिए अभी तक किसी राज्य सरकार ने ऐसा कोई कर नहीं लगाया है। लेकिन विषम परिस्थितियों में जब राज्य सरकार वित्तीय संकट से गुजर रही होती है तो यह कर लगा सकती है, लेकिन अभी तक ऐसा किसी भी राज्य की सरकार ने नहीं किया है। यह एक चुनावी मुद्दा है। ठीक है, प्रश्न नंबर छः देखते हैं। संसद की कार्रवाई के संबंध में निम्न में कौन सा सही है? UPPCS 2018 के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो ऑप्शन ए है संसद, सदन को संसद की कार्रवाई और बहस के प्रकाशन पर रोक लगाने का अधिकार है। सदन को संसद की गैलरियों में गैर सदस्य और अतिथियों के प्रवेश पर रोक लगाने का अधिकार है। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है दोनों सही है। क्यों? देखिए, स्पीकर चाहे तो यह आदेश दे सकता है। ऐसा अक्सर कुछ विशेष स्थिति में किया जाता है जब जब देश के हित के लिए कोई गुप्त फैसला लेना हो, जैसे कि जम्मू कश्मीर के बात पर कोई विवाद हो गया हो जिसको कि बाहर नहीं भेजा जा सकता है, यानी कि मीडिया को नहीं बताया जा सकता है, या फिर जैसे सीबीआई और आईबी इन लोगों की कोई सूचनाएं मीडिया को नहीं दी जा सकती हैं, तो ऐसे पर अगर कोई कानून बनता है तो स्पीकर को यह अधिकार कि वह उसके प्रसारण पर रोक लगा सकता है। ठीक है, प्रश्न नंबर सात देखते हैं। उपराष्ट्रपति अधिकतम कितने समय तक राष्ट्रपति के पद पर रह सकता है? UPSI 2017 का क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है तीन माह, ऑप्शन बी है छह माह, ऑप्शन सी है बारह माह, ऑप्शन डी है अपनी मर्जी तक। तो इसका आंसर है छह माह। आइए जानते हैं, राष्ट्रपति की गैर मौजूदगी में उपराष्ट्रपति को शीघ्र शीघ्र राष्ट्रपति के पद पर आसीन कर दिया जाता है, क्योंकि राष्ट्रपति संविधान का संरक्षक और तीनों सेनाओं के प्रमुख होता है। उपराष्ट्रपति अधिकतम छह माह तक ही राष्ट्रपति के पद पर रह सकता है। उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में सीजेआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को राष्ट्रपति का कार्यभार सौंपा जाता है। ऐसा उन्नीस सौ उनहत्तर में डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब की मृत्यु के उपरांत हुआ था, जब डॉक्टर वीवी गिरी को राष्ट्रपति का कार्यभार सौंपा गया था, परंतु उन्होंने इस्तीफा दे दिया क्योंकि उन्हें चुनाव लड़ना था। तब ऐसी स्थिति में मोहम्मद हिदायतुल्लाह को राष्ट्रपति बनाया गया था, जो तत्कालीन सीजेआई थे यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे। ठीक है, प्रश्न नंबर आठ पर नजर डालते हैं। प्रश्न नंबर आठ है, संसद में किसी भी विषय पर बराबर मतदान होने पर स्पीकर के द्वारा दिए गए मत को क्या कहते हैं? UPPCS 2018 का काफी कंफ्यूजन क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन काफी कंफ्यूजन है। देखिए, ऑप्शन ए है अधिमत, ऑप्शन बी है कास्टिंग मत, ऑप्शन सी है विशेष मत, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
तो इसका आंसर है कास्टिंग वोट। देखिए कास्टिंग वोट जिसे निर्णायक मत कहते हैं, समान मत होने की स्थिति में स्पीकर इस मत का प्रयोग कर सकता है। देखिए कास्टिंग मत की हिंदी जो है वो निर्णायक मत होती है, लेकिन ऑप्शन में कहीं पर भी निर्णायक मत नहीं दिया गया, इससे बच्चे काफ़ी कंफ्यूज हो गए थे और अधिमत या फिर विशेष मत लगा करके चले आए थे। लेकिन इसका आंसर कास्टिंग मत ही होता है। जैसे कि मान लो 200 सदस्य हैं और किसी कानून पर वोटिंग हो रही है, 100 100 दोनों तरफ हो गए, तो अब वो कानून पारित नहीं हो पाएगा। तो ऐसी स्थिति में स्पीकर को अधिकार है कि अपना एक विशेष मत जो है, उसके पास विशेष अधिकार जो होता है मत देने का, जिसे कास्टिंग मत कहते हैं, किसी भी तरफ दे सकता है और जिस तरफ देगा तो कानून पारित हो जाएगा। ठीक है, तो इसे कास्टिंग मत कहते हैं, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 9, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 में किस एक प्राधिकरण का जिक्र है जो भारत सरकार की प्राप्ति एवं व्यय लेखा का परीक्षण करता है? तो इसके ऑप्शन ये MPPSC 2019 का तत्कालीन ही क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है सीबीआई, सीएजी, वित्त मंत्री या सीवीसी। इसमें भी काफी बच्चे कंफ्यूज हो गए, तो उन्हें ये लगा था कि जो जांच वांच करती है वो सीबीआई ही करती है, तो सीबीआई लगाकर चले आए थे। लेकिन इसका आंसर जो है वो है CAG, controller and attorney general of India. ठीक है, इसका आंसर था, क्योंकि इसमें फुल फॉर्म नहीं दी थी तो बच्चे काफ़ी कंफ्यूज हो गए थे, तो सीबीआई लगा करके चले आए थे। ठीक है, तो इसका आंसर है सीएजी। ठीक है, तो सीएजी के बारे में विस्तृत रूप से जानकारी लेते हैं। अनुच्छेद 148 से लेकर के 151 तक सीएजी से संबंधित है, जिसका कार्य भारत सरकार द्वारा प्राप्तियों और व्यय का लेखा परीक्षण करना होता है। इसका कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो जाए होता है। ठीक है, या तो उनकी आयु जो है वो पैंसठ वर्ष हो जाए या उनका कार्यकाल छह वर्ष पूर्ण हो जाए तो वे अपने पद से इस्तीफा दे देते हैं। आइए देखते हैं आखिरी और प्रश्न नंबर दस, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह कहता है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनेगी। UPSI 2017 का क्वेश्चन है ये। तो ऑप्शन ए है अनुच्छेद सात, ऑप्शन बी अनुच्छेद उन्यासी, ऑप्शन सी अनुच्छेद नौ और ऑप्शन डी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। तो इसका आंसर अनुच्छेद उन्यासी। आइए विस्तृत से जानते हैं। अनुच्छेद उन्यासी संसद के बारे में बताता है जो उच्च सदन, निम्न सदन और राष्ट्रपति तीनों से मिलकर के बनी हुई होती है। अनुच्छेद सात और नौ नागरिकता से संबंधित है और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान संशोधन से संबंधित है। ठीक है, तो ये थे हमारे कुछ विशेष विशेष महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आगामी परीक्षाओं में बिल्कुल आने की संभावना है। और भी ऐसे क्वेश्चन जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको पसंद आया हो तब तक के लिए धन्यवाद।